राज्येपाल कल राज मिश्र ने कहा कि फैकलिटी डवलपमेंट के अंतरगत शिक्षन की बोजिलता को दूर करने के लिए कारे की जाने की आवशकता है। उन्होंने कहा कि चिकिदसा शिक्षा में जो नवीन तम परिवर्तन हो रहे हैं उनको सम्मेलित करते हुए नई सिक्षा नीती के आलोक में शिक्षर को प्रभावी किया जाए। उन्होंने कहा कि सीखना और सिखाना सतत्य प्रकरिया है ऐसे कारे क्रमों की जर्ये ये प्रियास किया जाए कि सिक्षन विध्यार्तियों को भविशे की चुनोतियों के लिए तैयार कर सके। शिक्षा नीती के आलोक में भी फैकलेटी डवलपमेंट को अगतन किये जाने पर जोर दिया। कि क्रियानमन किया जाए राज्यपाल ने कहा कि सिक्षा वही साथ तक है जिसमें नरेपन और जोर हो। सेक्षिक नवाचारों को जितना अधिक हम अपनाएंगे उतना ही हर्षेतर में आगे बढ़ने के रास्ते खुलते चले जाएंगे। उन्होंने कहा कि ग्यानारजन के साथ साथ सिक्षा ग्यान उपी तभी बनती है जब युगीन संदर्वों का समावेश करते हुए उसमें नवाचारों को अपनाया जाए। इससे पहले राज्यपाल ने उपस्ते दिजगरों को समीधान की उदेशिका का वाचन करवाया और मूल करता विये पढ़कर सुनाए। उन्होंने दीप प्रजवलित कर संकाई विकास कार्यकरम का शुभारम किया इससे पहले नेशनल बोर्ड ओफ एक्ज्वामिनेशन इन मेडिकल साइंस की अध्यक्ष डॉक्टर अभीजीत सेट ने इस कार्यकरम की उपादेता के बारे में विस्ता से जानकारी दीॉपाद् दीक्ष डॉक्टर सी मलीकारजुन ने संकाई विकास के लिए राज्येवार किये जा रहे हैं कार्यकरमों के बारे में बताया उपाद्यक्ष डॉक्टर शिवकांत मिश्ण ने भी सभी का आभार जताया जंता दर्बाया न्यूज में फिलहाल के लिए इतना ही